इसका death हुआ है वो भी मेरे की कलीग है वो भी सेकेट्यर की resident है इसके साथ हो सकता है तो किसी के भी साथ हो सकता है at any time and anywhere हमारी basic mang है कि हर एक hospital में at least एक proper security guards, proper working CCTV cameras रहे इससे एक doctor को लाफ करके murder कर रहे हो तो यह intelligence का waste नहीं है और क्या अगर आगे हमारी मांगे नहीं पूरी की गई तो देरा चांसेस देट विल स्टॉप दी एमजेंसी सर्विसेस ऐस वेल कोलकता में हुई घटना के बाद पुरे देश में डॉक्टर आक्रामक है और लगातार सरकार से मांग कर रहे हैं कि इसमें कारवाई की जाए मैं मुंबई के नायर अस्पताल के बाहर हूँ यहां पर आप देख सकते हैं यह सब रेसिडेंस डॉक्टर है जो अलग-अलग प्लेकार लेकर जस्टिस की बात कर रहे हैं और यह भी कह रहे हैं कि जो हुआ है गलत हुआ है और आरोपी के खिलाफ कड़ी से कड़ी कारवाई क हम लोगों से बात करेंगे जिस तरह की घटना कोल कत्ता में हुई है जाहिर सी बात है रहा है जो वहां रहते हैं हम हुस्पिटल में हमेशा रहते हैं एक बड़ा कंसर्ण बन गया है अभी जैसे आपको पता होगा आरजी कर मेडिकल कॉलेज में जो भी हुआ है वो इसी कारण हुआ है कि वहाँ पे एडिकुट सेक्यूरेटी नहीं थी सेक्यूरेटी गार्ड वगरा नहीं थे वहाँ पे एक प्रॉपर साइड रूम जो होती है जहां पे हम एक 36 आस 48 आस की अगर कंटिनूस ड्यूटी कर रहे हैं कोई भी महिला हो या पूरुष हो तो उसके बाद इंसान एक्सपेक करता है कि हमें थोड़ा आराम करने के लिए ए करना पड़ा जो कि बिल्कुल आइसोलेटेड जगे पे थी वहां कोई सेक्योरिटी नहीं थी हमारी बेसिक मांग है कि हर एक हॉस्पिटल में एक प्रॉपर सेक्योरिटी गार्ड प्रॉपर वर्किंग सीसीटीवी कैमरा रहे लोगों के आने चाने पे बंदी रहे जैसे व उसका हॉस्पिटल में कोई भी काम ना होते हुए वह हमेशा आता चाता रहता था वह आरोपी किसी ने उतके आने चाने पर कभी रोक नहीं लगाई है तो ऐसे कोई भी आते चाते रहे तो एक बड़ी थ्रेट है वो कि आज वो इनको कल वो किसी पेशन को हाम कर सकता था या किसी और डॉक्तर को भी हाम कर सकता था तो ऐसा नहीं होना चाहिए लोग के आने चाने पर उतनी सिक्यूरिटी होनी चाहिए अगर जो पेशन्ट है वो वही एंटर करें आम लोग ना आपने जो प्लेकाट लिया है यह क्या आप इसमें क्या लिए देखिए आज जो कॉलकत है वो तुरंट से तुरंट होनी चाहिए और जो दोशी है उसको कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए यह हमारा सबका मांगना है इसलिए फॉर्डा के संगाटन के साथ में जो मार्ण है महाराश आज हम पूरे देश के रेसिडेंट डॉक्टर एक साथ खड़े है ताकि एक चगे पे जो यह इंसदेंस हुआ है वो फिर से कहीं भी पूरे देश में कहीं है और मैं यह कहना चाहूंगी कि आज जो उसके साथ हुआ है अगर वर्क प्लेस में ऐसा हो सकता है तो यह किसी भी कोई भी लड़की के साथ विढ़न एंटाइम एनिवेर यह हो सकता है तो this is a big cause and we should stand for it and justice मिलना ही चाहिए उसको और यह सिर्फ उसका नहीं है यह justice पूरे इंडिया का है और इसके लिए हम यह लोगों को तक पहुंचाना चाहते हैं अगर उसके साथ हो सकता है तो किसी के भी साथ हो सकता है at any time, at anywhere intelligence raped, intelligence murdered, intelligence wasted वो एक doctor थी, वो healer थी, वो आगे चाहके heal का सकती थी लोगों को जान बचाते बचाते उसके साथ एक heinious crime हुआ है तो obviously intelligence तो rape हुआ ही है, सिर्फ rape नहीं, उसको murder भी किया गया है और हमारी इंडिया में doctors की कितनी कमी है और एसे एक doctor को आप rape करके murder कर रहे हो, तो यह intelligence का waste नहीं है और क्या है, और आप दूसरी तरफ बेल रहे हो कि brain drain हो रहा है क्यों हो रहा है, क्योंकि doctors हमारे इंडिया में ही safe नहीं है they aren't safe in India काफी गंभीर बात कहिए, कि वो doctor एक healer थी, जो किसी की जान बचा सकती थी आपका अगला कदम क्या है, मतलब आप कब तक यह protest करेंगे और इस protest के दौरान आपके पास काफी महत्वपूर्ड जिम्मेदारी भी होती है तो जो patients आ रहे हैं, उसके लिए क्या alternate है हम लोगों ने अस्पताल में जितनी भी emergency services है, वो चालू रखी है elective services को hold पर किया है, actually आज central government और सारे associations के साथ में एक बड़ा meeting है, उस meeting के result के उपर depend करता है कि यह strike आगे कहा तक जाएगी मैं समझना चाहूंगा, एक आम आदमे के लिए भी, यह protest तो justice के लिए होना ही चाहिए और मिलना भी चाहिए, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है, लेकिन आपके उपर जो जिम्मेदारी है एक भगवान के रूप में आपको देखा जाता है, तो जो patient आ रहे हैं, जिसका BMC में तो आपको पता है कि लोगों को महिनों महिनों तक लाइन लगाना पड़ता है, किसी एक टेस्ट के लिए, तो क्या-क्या उन्हें दिक्कते आ सकती हैं, किस-किस चीज के लिए उन्हें और रुपना पड़ेगा, जिस्ट यह protest को देखते हुए जितने भी elective services हैं, मतलब normal जो patients आते हैं, OPD में उन्हें देखा जाता है, हम लोग resident doctors के absence में हमारे जो seniors हैं, वो अभी भी हमापर available है, सारे services चालू है, emergency services, जो कोई भी patient का कोई emergency है, तो वो सारी चीजों को हम respond कर रहे हैं, अच्छे से, उसमें कोई तकलीफ नहीं है, हो सकता है, कि चीजों को थोड़ा सा जादा, थोड़ा सा जादा time लग सकता है, क्योंकि manpower कम हुआ है, बट रुका नहीं है, तो patient care में कोई loss नहीं होने वाला है, बट येस, अगर आगे हमारी मांगे नहीं पूरी की गई, तो there are chances that will stop the emergency services as well, तो ये काफी बड़ी बात है, जो doctors बत की जा सकती है, मैं बात करूँगा, जो test doctors करते हैं, जैसे city scan हो गया, MRI हो गया, जो दूसरे दूसरे test है, क्या उस पर भी इसका आसर पड़ा है लोगों को, सारी emergency services है, सारी emergency services शुरू है, जो भी चीज emergency services के अंदर आती है, जिसमें patient को तकलिप हो सकते है, ऐसे सारा services शुरू जो पुरी तरह से सक्षाम है, अपना hospital सामालने के लिए, यह हमारा एक प्रोटेस्ट है, इसलिए हम लोगों को, हमारे दीदी को न्याय मिले, इसलिए हम लोग या पर आए वे, हमारा demand जैसा है, कि वो जो matter wise में सुभी है, CBI inquiry हो, उनके family को compensation मिले, लगभग 1-2 करोड आप मुंबई जैसे शहर में डॉक्टर है, भीड बहुत आती है, क्या यहां पर भी उस तरह की समस्या है, आप लोग महसूस करते हैं, जिस तरह की चीजे कोलकता हुए, सिर्फ मुंबई की बात नहीं कर रहा हूं, महाराज से की दूसरे डिस्टिक की भी बात नहीं करते है आप रोज न्यूज में देखते हो कि हर कोई सुसाइड कर रहा है, हर कोई से पीडित है, और सबसे में मतलब हमारे जो रेसिरेंट डॉक्टर है, इनको पर मेंटल प्रेशर बहुत जादा है, उनके तरफ डिपार्टमन के तरफ से मेंटल प्रेशर हो गया, कॉलेज के आप उन्होंने होटेल वागरा भुक किया था, पैसा तो फाइनशल लॉस हो इदा, उनका मेंटल हिल्थ का भी उन्होंना लॉस हो था, तो इस तरह से जो बेहुदी हरकते चल रही है, जो भी उपर लोग बैठे हुए, तो क्या ऐसी सुरक्षा यहां पर है महारास्टर में या फिर महारास्टर के भी कुछ ऐसे जिले हैं, जहां पर डॉक्टर अपने आपको असुरक्षित महसूस करते हैं, रोज हमारा गुरूप है वापे, हर आए दिन कोई ना कोई खबरे आती है, कि रेसिडेंट पे हमला हुआ है, रेसिडेंट को मारा गया है, रेसिडेंट क भी बढ़ाओ, और उसके बाद में जो भी लॉग है, तुरंद अपने डॉक्टर के लिए लागू कर दिया जाए, और सबसे में मांग जो है, जो भी अनेमसी में और इदर जो लोग बैठे हुए, वो ऐसा तुरंद कोई ना कोई डिसिए ना आला दे, जिसके हमारे मेंटल लेलपी पर कोई परिशानी है, तो आपने रेसिडेंट्स डॉक्टर को सुना, ये नायर अस्पताल के डॉक्टर है, और नायर अस्पताल के गेट पर ही ये प्रोटेस्ट कर रहे हैं, मांग है कि सेंट्रल प्रोटेस्ट जो एक्ट है, जिसके तहत डॉक्टरों को अगर सरकार फैसला लेने में और देरी करती है तो आगे चल कर इमेजेंसी सर्विसेज भी बाधित हो सकती हैं क्याम पर सचीशने के साथ सूरज उजाए बीपी नियूज मॉंबाई क्याम व्यब फिर्य कर दे की हाथ इमें और उनवर छे खूप़े होWowPad क्याम पिर्ग्स जढ कर अजरिक हैं झाल झाल